जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर 10 जनवरी का बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का फर्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में पहली double stack long train haul haul container train शुरू की गई है? तो किस देश में यह ट्रेन शुरू की गई है यह आपके लिए बताना है। अमेरिका, चीन, ऑस्ट्रेलिया, भारत। तो विकल्प नंबर डी, विकल्प नंबर चार आपका यहाँ पर राइट आंसर है। भारत में इस ट्रेन की शुरुआत की गई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में विश्व की पहली double stack long haul container train की शुरू ट्रेन शुरू ट्रेन की शुरुआत की है और जिस ट्रेन की लंबाई एक दशमलव पाँच किलोमीटर है, इस ट्रेन की शुरुआत मोदी जी ने हरी झंडी दिखाकर की है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से किस मंत्रालय ने लद्दाख में संस्कृति और भाषा के मुद्दों के लिए पैनल का गठन करने की घोषणा की है? तो वह मंत्रालय है, कौन सा वह मंत्रालय है? गृह मंत्रालय। विकल्प नंबर दो आपके यहाँ पर राइट आंसर है। गृह मंत्रालय ने हाल ही में लद्दाख में संस्कृति और भाषा के मुद्दों के पैनल का गठन करने की घोषणा की है। यह पैनल लद्दाख में भाषा, संस्कृति और भूमि से भूमि के संरक्षण से संबंधित मुद्दों पर समाधान खोजने के लिए कार्य करेगा। इस पैनल का गठन किशन रेड्डी की अध्यक्षता में भी किया गया है। यह आपके लिए याद रखना है, किशन रेड्डी जी की अध्यक्षता में इस पैनल का गठन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत का कितने वर्ष का कार्यकाल शुरू हो गया है? तो यहाँ पर भारत का जो कार्यकाल शुरू हो गया है यह दो वर्ष का कार्यकाल यहाँ पर शुरू हो गया। विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के तौर पर भारत का दो वर्ष का कार्यकाल शुरू हो गया है। इस अवसर पर भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एम तिरुमूर्ति ने यूएनएससी में तिरंगा लगाया और समारोह में संक्षिप्त भाषण दिए हैं। भारत ने आठवीं बार सुरक्षा परिषद की जो सदस्यता ग्रहण की है। भारत ने जो है सुरक्षा परिषद की कितनी बार सदस्यता ग्रहण की है? तो आठवीं बार, यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है अपने यहाँ पर, हाल ही में किस बैंक ने भुगतान अवसंरचना विकास कोष योजना के संचालन की घोषणा की है? तो वह बैंक बताना है, वह बैंक है भारतीय रिजर्व बैंक। विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर राइट आंसर। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई ने हाल ही में भुगतान अवसंरचना विकास कोष योजना के द्वारा देश में पॉइंट ऑफ सेल इंफ्रास्ट्रक्चर में को बढ़ावा देने के लिए योजना के संचालन की घोषणा की है। पॉइंट ऑफ सेल को फिजिकल और डिजिटल दोनों मोड में बढ़ाया जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपने यहाँ पर कि अरूप कुमार गोस्वामी ने हाल ही में किस उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ ली है? तो आपके यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर चार, यानी कि आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय आपका राइट आंसर होगा। राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन ने विजयवाड़ा विजयवाड़ा में अरूप कुमार गोस्वामी को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ दिलाई है। वे न्यायमूर्ति जे के माहेश्वरी की जगह लेंगे और अरूप कुमार गोस्वामी इससे पहले सिक्किम उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर भी रह चुकी हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने 28,400 करोड़ रुपए की औद्योगिक विकास परियोजना की घोषणा की है? तो यह आपका यहाँ पर सही आंसर है जम्मू कश्मीर। विकल्प नंबर तीन आपका यहाँ पर राइट आंसर है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं कौन है? मनोज सिन्हा जी। और इन्होंने हाल ही में जम्मू कश्मीर में नए निवेश, पर्याप्त विस्तार और मौजूदा उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए के उद्देश्य से यहाँ पर 28,400 करोड़ रुपए की औद्योगिक विकास परियोजना जो है योजना की घोषणा की है। इस योजना से जम्मू कश्मीर में अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलने के साथ साथ रोजगार के अवसर भी यहाँ पर उपलब्ध होंगे। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। अगला क्वेश्चन है क्या है, डेमोक्रेटिक पार्टी की नैन्सी पेलोसी को कौन सी बार अमेरिका प्रतिनिधि सभा का स्पीकर चुना गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और आपका यहाँ पर सही आंसर है चौथी बार। विकल्प नंबर चार आपका राइट आंसर है। डेमोक्रेटिक पार्टी की नैन्सी पेलोसी को चौथी बार अमेरिका प्रतिनिधि सभा का स्पीकर चुना गया है। पहली बार वे 2007 में स्पीकर चुनी गई थी। नैन्सी पेलोसी इस पद के लिए चुने जाने वाली पहली महिला है और स्पीकर यानी कि अमेरिका सदन का राजनैतिक और संसदीय नेता होता है। कौन? जो स्पीकर होते हैं यह अमेरिका सदन का राजनैतिक और संसदीय नेता होता है। क्वेश्चन नंबर अगला है क्या है कि भारत और किस देश ने मध्यम रेंज की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल एम आर एस ए एम रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? तो भारत और वह देश है, कौन सा देश है? इजराइल। विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है। भारत और इजराइल ने हाल ही में मध्यम रेंज की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल जो कि 50 से 70 किलोमीटर की दूरी से मार गिरा करती है और एम आर एस ए एम रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण हो किया है। इस प्रणाली को युद्धक क्षमताओं को बढ़ावा देने बढ़ावा बढ़ाने के लिए संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। इस प्रणाली को युद्धक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। ये है आपका पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न। क्या है पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न कि गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर कमेंट में लिखा था और सही भी लिखा था। क्या लिखा था कि गंगा नदी को बांग्लादेश में जाना जाता है किस नाम से? पद्मा के नाम से। विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। ये पिछले वीडियो का चैलेंज प्रश्न है। आज के वीडियो का चैलेंज प्रश्न क्या है? ये रहा आपका आज के वीडियो का चैलेंज प्रश्न। भील जनजाति भारत में सर्वाधिक पाई जाती है तो कहां पर पाई जाती है यह बताना। भील जनजाति जो है यह कहां पर पाई जाती है सबसे अधिक? राजस्थान में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में या महाराष्ट्र में। जहां पर भी भील जनजाति पाई जाती है, जौन से भी प्रदेश में पाई जाती है, यह वहां की सबसे बड़ी जनजाति भी है। हमने यह भी आपके लिए यहाँ पर बता दिया है। तो अब आपको हमने हिंट कर दिया है, तो अब आप समझ गए होंगे भील जनजाति सबसे अधिक कहाँ पर पाई जाती है। तो आप कमेंट में आंसर लिखें, विस्तृत लिखें, ताकि आपके लिए यहाँ पर याद बना रहे कि क्या है इसका राइट आंसर। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लें, जिन्होंने अभी तक नहीं किया है लाइक तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है टेलीग्राम ग्रुप की, तो आप यहां से टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर पीडीएफ और स्टडी मटेरियल आपके लिए उपलब्ध कराया जाता है टेलीग्राम ग्रुप में। तो टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़िए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोगों के लिए धन्यवाद। जय हिंद।